SELECTION Mind के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Maharaja chhatrasal के बारे में। इसके पहले भी हमने Madhya Pradesh के कई विद्वानों, कई व्यक्तित्वों, कई योद्धाओं, कई वीरांगनाओं के बारे में भी अध्ययन किया हुआ है। साथ ही कई आदिवासी नेताओं के बारे में भी हमने चर्चा की हुई है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो उन्हें भी जाकर देख लें। Maharaja chhatrasal की वीरता, चातुर्यपूर्ण नीति और कौशल का कोई सानी नहीं था, जिसके बल पर उन्होंने अनेक बार मुगल शासकों को हार का स्वाद चखाया। युद्ध में उनका मुकाबला करने से पहले सौ बार सोचना पड़ता था। बुंदेलखंड के शिवाजी के नाम से प्रख्यात छत्रसाल जी के पिता का नाम चंपत राय और मां का नाम लाल कुंवरी था। उनके पिता भी वीर व बहादुर योद्धा थे। चंपत राय के साथ युद्ध में लाल कुंवरी भी साथ रहती थीं। इस दौरान पति का युद्ध क्षेत्र में उत्साह वर्धन करती रहती। तब छत्रसाल अपनी मां के गर्भ में थे। मां लाल कुंवरी की शिक्षा ने छत्रसाल को बहादुर व युद्ध कौशल में निपुण बनाया। छत्रसाल को अस्त्र शस्त्र और युद्ध कला की शिक्षा इनके मामा जी के यहाँ मिली। महज दस वर्ष की आयु में छत्रसाल कुशल सैनिक बन गए थे। दुश्मनों से छोटे छोटे युद्ध लड़ते अपना रास्ता इन्होंने स्वतः ही तैयार किया। फिर छोटी छोटी रियासतों को वीरतापूर्वक जीता। धीरे धीरे अपने राज्य की सीमा का विस्तार भी इन्होंने किया। एक समय ऐसा आ गया था जब छत्रसाल की युद्ध और सैन्य संचालन की कुशल नीति के आगे औरंगजेब की सेना भी हार मान गई। छत्रसाल ने स्नेह के बल पर बुंदेलखंड की प्रजा का विश्वास जीता। सभा में विद्वानों को सम्मानित भी करते थे छत्रसाल। बुंदेलखंड का छतरपुर नगर छत्रसाल द्वारा ही बसाया गया। छत्रसाल की राजधानी महोबा थी। Maharaja chhatrasal के विशाल साम्राज्य के लिए कुछ पंक्तियां कही जाती हैं। इत जमुना उत नर्मदा, इत चंबल उत टोंस, छत्रसाल के लड़न की रही न काह होश। आइए अब हम Maharaja chhatrasal के बारे में लिखित रूप से अध्ययन करते हैं। Maharaja chhatrasal का समय काल सोलह सौ उनचास से सत्रह सौ इकतीस तक का था। बुंदेल शासक चंपत राय के पुत्र थे राजा छत्रसाल। बुंदेल केसरी के नाम से भी ये प्रसिद्ध थे। जानकारी के स्रोत की अगर हम बात करें तो भूषण का छत्रसाल दशक, भूषण के छत्रसाल दशक से ही हमें राजा छत्रसाल के बारे में जानकारी मिलती है। अगर हम राजा छत्रसाल की राजनीतिक उपलब्धि की बात करें तो इन्होंने बुंदेलखंड में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की, अपनी राजधानी पन्ना स्थानांतरित की।
इन्होंने पन्ना, छतरपुर आदि संपूर्ण बुंदेलखंड में राज्य का विस्तार किया। मराठाओं की मदद से इन्होंने मुगल सेना को पराजित किया, इसलिए वे शिवाजी द्वितीय या बुंदेलखंड के शिवाजी के नाम से भी जाने गए। आइए अब हम राजा छत्रसाल की धार्मिक उपलब्धि के बारे में चर्चा करते हैं। यद्यपि राजा छत्रसाल एक हिंदू धर्म के अनुयायी शासक थे, किंतु इनके गुरु प्राणनाथ जी हिंदू मुस्लिम एकता का समर्थन करते थे। इसके कारण ही एक धार्मिक सहिष्णु राज्य की स्थापना हुई। अगर हम सांस्कृतिक उपलब्धि की बात करें तो राजा छत्रसाल ने पन्ना के दुर्ग का निर्माण करवाया तथा अपने दरबार में कवि भूषण व कवि हंसराज को संरक्षण प्रदान किया। कवि भूषण और कवि हंसराज। अगर इनके राज्य की हम कुछ सीमाओं की बात करें, सामाजिक रूप में उनका राज्य सती प्रथा, जाति प्रथा, सामाजिक भेदभाव जैसी कुरीतियों से घिरा हुआ था। मुगल सेना को पेशवा bajeerao की सहायता से पराजित करना पड़ा, अर्थात इनकी सेना का संगठन भी कमजोर था। साम्राज्य को ये स्थायित्व भी प्रदान नहीं कर सके। उपर्युक्त सीमाओं के बावजूद भी मध्यकाल में बुंदेलखंड के विकास व विस्तार में छत्रसाल की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इनकी स्मृति में मध्य प्रदेश सरकार ने छत्रसाल विश्वविद्यालय की भी स्थापना की है। तो साथियों, आज के वीडियो में हमने जाना Maharaja chhatrasal के बारे में। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और पढ़ते रहें।